Good evening everyone. आज आप तैयार हो जाइए एक ऐसी स्टोरी को सुनने के लिए जिसको सुनने के बाद आपकी सारी जो लिमिटिंग बिलीफ्स है, जो बाउंडेशन है कि बहुत समय लगता है चीजों को पाने में, बहुत मेहनत करनी पड़ती है, बहुत परेशानी आती है, सारे बिलीव आपके आज खत्म होने वाले हैं इस स्टोरी के एंड तक। You will feel so inspired. इतनी प्रेरणादायक ये स्टोरी है, जब मैंने सुनी तो मेरे भी रोंगटे खड़े हो गए थे एंड I am sure कि आपके भी जरूर खड़े हो जाएंगे। एंड प्रेरणादायक स्टोरी है कि कैसे क्वांटम मैनिफेस्टेशन से जिनकी स्टोरी मैं बताने वाली हूँ उस बच्ची ने वो सब चीजों को अट्रैक्ट किया और कैसे Law of attraction काम करता है और कैसे आप वो हर चीज को क्रिएट कर सकते हो बिना किसी एफर्ट के, एफर्टलेसली छोटा सा इंस्पायर्ड एक्शन, क्योंकि सामने अगर चीज आ गई तो लेने के लिए हाथ तो बढ़ाना ही पड़ेगा ना, बस उतना सा एक्शन वो लेना, लेना है आपको। और केवल कुछ टेक्निक जो मैं आपको इसमें बताने वाली हूँ उसके थ्रू घर बैठे आप अनलिमिटेड चीजों को अट्रैक्ट कर सकते हो। तो आज की जो success story है वो डॉक्टर Joe Dispenza की बेटी की success story है कि कैसे उन्होंने क्वांटम मैनिफेस्टेशन से अनलिमिटेड शॉपिंग को अट्रैक्ट किया। डॉक्टर Joe Dispenza, उनके बारे में जितना बोला जाए वो कम है। He is a pioneer of law of attraction या न्यूरो साइंस को एजुकेट करते, uh, को पढ़ाते हैं, कैसे हमारा दिमाग और शरीर इनको हम रिकंडीशनिंग करके अपने मन चाहे जीवन को हासिल कर सकते हैं, अपनी वास्तविकता को बदल सकते हैं, एक बहुत अच्छी हेल्दी वेल्दी लाइफ को एंजॉय कर सकते हैं। एंड उनकी जो books है BECOMING SUPERNATURAL and You Are the Placebo और भी बहुत सारी ऐसी books हैं जो कि बेस्ट सेलिंग बुक है। हम सब उनकी books को पढ़ते हैं और जो भी मेरे channel को फॉलो करते हैं वो सब ये उनके नाम को ही जानते होंगे, उनका नाम ही काफी है इन सब चीजों के बारे में बताने के लिए। और अब तो उसके ऊपर सोने पे सुहागा होने वाला है, उनकी खुद की बेटी की ये success story आपको बहुत इंस्पायर करेगी, वो खुद ही शेयर करते हैं इन स्टोरीज को। तो आइए सुनते हैं वो स्टोरी। उनकी बेटी 15 साल की थी जब उन, उन्होंने, उन्होंने ये अमेजिंग चीज को मैनिफेस्ट किया और कैसे उनके बच्चे मैनिफेस्टेशन को सीख गए, कैसे क्रिएट करना सीख गए। तो एक बार अपनी बेटी के साथ वो बैठे हुए थे, समर का टाइम था, और उन्होंने उससे पूछा कि अब आपका नेक्स्ट प्रोजेक्ट क्या है, क्योंकि अभी आपने अभी अभी उनकी बेटी ने एक बड़ा प्रोजेक्ट खत्म किया था, किसी म्यूजिक एल्बम में एक्ट किया और वो म्यूजिक एल्बम क्रिएट किया और वो म्यूजिक एल्बम यूएस का फर्स्ट, फर्स्ट रैंक पे आया, इतना बढ़िया बेस्ट से, सेल हुआ वो। और उसके बाद फिर उन्होंने पूछा कि अब तुम्हारा नेक्स्ट प्रोजेक्ट क्या है, तुम नेक्स्ट क्या करना चाहती हो, what you are thinking about to create. तो उनकी बेटी ने बोला हम्म, क्योंकि वो 15 साल की थी तो आप सोच सकते हो कि वो क्या सोच रही होगी। उसने बोला, डैड I want to do unlimited shopping, मैं अनलिमिटेड शॉपिंग करना चाहती हूँ। तो डॉक्टर Joe Dispenza ने बोला, हम्म, I have a deal, okay, मना नहीं किया, बोला okay I have a deal for you, मेरे पास एक आपके लिए एक डील है। तो उन्होंने बोला क्या करना होगा? तब उन्होंने बताया कि आप मेरे साथ रोज इस प्रैक्टिस को करना और आपको वही महसूस करना है कि जैसे ये ऑलरेडी मैनिफेस्टेशन आपका हो गया है, आपको बॉडी और माइंड को रिकंडीशनिंग करना है। तो उसने बोला आप कर पाओगे? तो उसने बोला no problem dad, I am ready. और नेक्स्ट डे साढ़े चार बजे डॉक्टर Joe Dispenza उठे, उन्होंने अपना खुद का मेडिटेशन किया और उन्होंने वेट किया, दरवाजा बंद था कि देखते हैं मेरी बेटी आती है कि नहीं। और आधा घंटे के बाद डोर नॉक हुआ, ओपन हुआ, उस, उनकी बेटी आई। फिर उन्होंने बोला बैठो। फिर उन्होंने बताया, उसने पूछा कि अब क्या, तो उन्होंने बोला कैसे करना है मैं तुम्हें बताता हूँ। उन्होंने बताया कि अब आपके दिमाग को और बॉडी को रिकंडीशनिंग करना है। किस चीज के लिए करना है? इमोशंस को फील करने के लिए आपकी बॉडी को टीच करना है, उसको ये बताना है, बिलीव दिलाना, उसको विश्वास कराना है कि जो शॉपिंग आप करना चाहते हो वो ऑलरेडी इस पल में हो रही है, इट्स ऑलरेडी हैपनिंग नाउ। और आपको एक शर्त है, आपको ये तो करना ही है मेडिटेशन के थ्रू, विजुअलाइजेशन के थ्रू, जैसे भी हो आप आंख बंद करिए, मेडिटेशन कीजिए और वो फीलिंग्स को क्रिएट कीजिए, जैसे वो इमोशंस को क्रिएट कीजिए जो कि ये बताएंगे कि ये ऑलरेडी वो शॉपिंग हो रही है। और इसकी एक कंडीशन ये है कि जब आप मेडिटेशन से उठो तब आपको उस नए व्यक्ति के रूप में उठना है जिसके जीवन में वो घटना ऑलरेडी घटित हो चुकी है। और उसने बोला ओके। फिर उन्होंने मेडिटेशन किया, विजुअलाइजेशन किया, शुरू में कुछ दिन उसने फॉलो किया, उसके बाद में फिर डॉक्टर Joe Dispenza कहीं वॉशिंगटन डीसी में कुछ लेक्चर लेने के लिए जा रहे थे, तभी उनका अचानक से फोन बजा और उनकी बेटी का फोन था वो। उनको समझ में नहीं आ रहा था कि वो रो रही है कि हंस रही है, इतनी एक्साइटेड थी। और उस, उसने बताया डॉक्टर Joe Dispenza को, dad my unlimited shopping happened today, मेरी अनलिमिटेड शॉपिंग आज हो गई, इतनी खुश थी। तो उनके डैड ने बोला ओके कॉन्ग्रेचुलेशन, और अभी मुझे पूरा डिटेल बताओ, एक भी चीज उसमें से छोड़ना नहीं। और वो बहुत एक्साइटेड थे पूछने के लिए, जानने के लिए कि उसने कैसे ये किया। तो उसकी, उनकी डॉटर ने बोला okay I will tell you everything. फिर उन्होंने बताया कि मैं अपनी फ्रेंड के साथ आ, उन, उसके घर गई और जो कि सेंट मोनिका कैलिफोर्निया में रहती थी, और doctor Joe Dispenza Pacific North East सियाटल, वहाँ रहते थे। और उसके बाद फिर जब वो अपनी दोस्त के पास मिलने गई तो दोनों एक उनके फेवरेट स्टोर पे गए और फेवरेट स्टोर पे जैसे ही गए वो बहुत तेजी में दौड़ रहे थे, इधर उधर सब चीजें देख रहे थे और अचानक से उनके सामने एक व्यक्ति आके खड़ा हुआ, अनजान व्यक्ति खड़ा हुआ और उन्होंने उसकी दोस्त को एड्रेस करके बोला और पूछा कि क्या तुम सेम्ब्रेली की बेटी हो? तो उसने बोला यस, वो मेरे डैडी हैं। तब उन, उसने उनको कॉर्नर पे काउंटर के पास लेके गए और बोला, ladies, young ladies, I have something for you, मेरे पास कुछ है तुम्हारे लिए देने के लिए। और उन्होंने बोला कि अभी कुछ दिन पहले ही तुम्हारे डैडी ने सिक्स मंथ बिफोर मेरे लिए, मेरे फेवर में एक बहुत बड़ा काम किया और मैं कुछ ना कुछ तरीका ढूंढ ही रहा था कि कैसे उनको पे बैक करूं, कैसे उनके शुक्रिया को अदा करूं, कैसे उनको पैसे वापस दूं, पर मुझे अभी एक आइडिया आया है। तो उन्होंने अपने पॉकेट में हाथ डाला और कार्ड निकाला, अपनी कंपनी का कार्ड निकाला और उन बच्चों को दिया और बोला, young girls have a nice afternoon. और फिर वो कार्ड लेके उन दोनों ने अनलिमिटेड शॉपिंग की और डॉक्टर Joe Dispenza की बेटी ने कितनी शॉपिंग की वो भी मैं आपको बताऊंगी। तो उसके बाद वो कार्ड को उन्होंने अच्छे से यूज किया, सब शॉपिंग हुई और फिर डॉक्टर Joe Dispenza ने पूछा, हम्म, how much you spend? तो उस, उनकी बेटी ने बोला seven thousand five hundred dollar I spend. तो उन्होंने फिर पूछा, do you feel guilty about it? उसकी डॉटर ने बोला नो। तो फिर डॉक्टर Joe Dispenza ने बोला yes, you will never feel guilty about anything you do in your life, whether it's good और बैड। मतलब कभी भी गिल्ट की फीलिंग क्रिएट नहीं करना भविष्य में, जो भी आपने किया हो चाहे अच्छा हो या बुरा हो। और उसके बाद उनको कॉन्ग्रेचुलेशन बोला। इस तरह से उसने अनलिमिटेड शॉपिंग को अट्रैक्ट किया। कैसे? सिर्फ मेडिटेशन में, विजुअलाइजेशन में और कुछ ही समय में। इसलिए इसको बोला क्वांटम मैनिफेस्टेशन, मतलब बहुत जल्दी मैनिफेस्टेशन हो गया। फिर जब वो वॉशिंगटन डीसी से वापस आए तो उन्होंने फिर उनसे पूछा और बोला क्या चल रहा है, और तब उनकी बेटी ने बताया डैड वो जो एक्सपीरियंस था ना, वो उस एक्सपीरियंस से कई गुना बेहतर, कई गुना अमेजिंग एक्सपीरियंस था। और उन्होंने कॉन्ग्रेचुलेशन बोला और वो उनकी बेटी ने बोला मैं एक चीज तो सीख गई हूँ डैड कि मेरा दिमाग ही ये सब चीजें क्रिएट करता है और मैं इसको यूज करके बहुत सारी चीजें हासिल कर सकती हूँ। तो उन्होंने बोला yes you can do it. उसके बाद तो उनकी बेटी ने बहुत सारी ऐसी सफलताएं हासिल की, ऐसी बहुत सारी चीजें मैनिफेस्ट की, अमेजिंग अमेजिंग चीजें मैनिफेस्ट की। तो एक दिन ऐसे ही क्रिसमस के टाइम डॉक्टर Joe Dispenza अपनी बेटी से फिर से पूछ रहे थे कि क्या सीक्रेट है, टेल मी, तुम कैसे चीजों को मैनिफेस्ट करती हो। तो अब बहुत ध्यान से सुनना इस चीज को। तो उतनी छोटी सी बच्ची, मतलब पंद्रह साल के बच्चों को कितनी अकल रहती है, उसने बताया dad I learn to create things, मैं समझ गई हूँ कि मेरा दिमाग ही चीजों को क्रिएट करता है और मैं एक ऐसे स्टेट को क्रिएट करती हूँ जहाँ मेरे दिमाग और शरीर को ये विश्वास हो जाता है कि I already have it, ये चीज मेरे पास ऑलरेडी है या ये घटना ऑलरेडी हो चुकी है। क्योंकि हमारा जो शरीर रहता है वो अवचेतन मन रहता है, वो वास्तविक अनुभव को या फिर आर्टिफिशियल क्रिएटेड अनुभव को जो कि केवल एक सोच से क्रिएट किया जाता है, इन दोनों में अंतर नहीं समझता है। दूसरी बात, हमारा दिमाग हमारे जो एनर्जी फील्ड से कैसे इंटरेक्ट करता है, ये चीजें मैं सीख चुकी हूँ और मुझे अब पता चल चुका है। तो मैं उस मेंटल स्टेट को क्रिएट करती हूँ मेडिटेशन करके, आंख बंद करके, और मेक श्योर करती हूँ कि जब मैं उठूं तो वही न्यू व्यक्ति बन के, न्यू सेल्फ बन के उठूं, पुरानी सेल्फ नहीं। क्योंकि मुझे पता है जिस पल मैंने ये सोच लिया कि ये चीजें कैसे होंगी, कब होंगी, कहाँ से होंगी, उसी पल मैं अपने पुराने सेल्फ में लौट आती हूँ, जो कि मैं बिल्कुल नहीं करती हूँ। मैं हमेशा न्यू सेल्फ में ही आ, जीती हूँ। तो देखिए ये चीज आप भी कर सकते हो। इस success story से आपको लास्ट में ये प्रेरणा लेनी चाहिए कि आप अपनी बॉडी और माइंड को कंडीशनिंग कर सकते हो मेडिटेशन के थ्रू। मेडिटेशन में बैठिए, विजुअलाइज कीजिए जैसे वो चीजें ऑलरेडी हो रही हैं, अपनी बॉडी को इमोशंस को फील करने की आदत दिलवाइए और जैसे जैसे वो चीजें महसूस होती जाएंगी वैसे वैसे चीजें ऑटोमेटिक आपके जीवन में आने लगती हैं। ये स्टोरी आप खुद अपनी रियलिटी बना सकते हो। इस स्टोरी से बहुत सारी प्रेरणा लेके हर वो चीज को क्रिएट कर सकते हो, किस एक टेक्निक के थ्रू, मेडिटेशन के थ्रू। मुझे पूरा पूरा विश्वास है कि ये स्टोरी आपके जीवन में एक बहुत बड़ी प्रेरणा का काम करेगी। तो प्लीज इस चीज को करना शुरू कीजिए। मेडिटेशन में हर वो चीज जो आप चाहते हो उसको विजुअलाइज कीजिए, फील करने की कोशिश कीजिए and see the positive result in your life. कोई भी ऐसी चीज नहीं है जो आप पा नहीं सकते हो। तो हम मिलेंगे अब। इस स्टोरी से आप कितने इंस्पायर हुए प्लीज कमेंट में लिखिए I inspired, I accepted and I manifested, I can manifest anything in my life. और जो भी मैनिफेस्ट करना चाहती हूँ उसके आगे ये लिखिए I already have it या I it's already done. ये दोनों कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो आप। और हम मिलेंगे हमारे एक नए वीडियो के साथ। तब तक आप सबको गुड नाइट।